नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की के स्टेट इटी टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, के स्टेट इटी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और के स्टेट इटी टैबलेट की वज़े से क् side effects हो सकते हैं और यहाँ भी discuss करेंगे कि के state ET tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए के state ET एक brand name है के state ET tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है के state ET tablet के अंदर salt composition tranexamic 500 mg और इथाम साइलेट 250 mg होता है के state ET tablet का उपयोग अधिक bleeding को रोकने के लिए किया जाता है जैसे महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान अधिक bleeding होने पर कोई चोट लगने पर नाक से खोन बहने पर सरजरी के दोरान अधिक खोन बहने पर पेट की आतों में bleeding होने पर महिलाओं में delivery के बाद अधिक bleeding को रोकने के लिए और दांत निकालने के बाद ज्यादा खून को बहने से रोकने के लिए के stator ET टैबलेट का उप्योग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में के stator ET टैबलेट की वज़़ से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में के stator ET टैबलेट की वज़़ से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त होना, सिरदर्ध होना, शरीर की हड्डियों, जोडों और मासपेशियों में दर्ध होना, शरीर में ठकान होना और शरीर में एनीमिया यानी शरीर में खून की कमी हो सकती है। के स्टेट एटी टैबलेट के सीरियस side effects में deep vein thrombosis हो सकता है। के स्टेट एटी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर अधिक bleeding को रोकने के लिए डॉक्तर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को के स्टेट एटी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। के स्टेट एटी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको के स्टेट एटी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की के स्टेट एटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। ब्रेन के अंदर ब्लीडिंग होने पर, डीप वेन थ्रॉम्बोसिस होने पर, किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दोरे आते हैं और जिन व्यक्तियों को पैरो, फेफरो या शरीर के किसी भी हिस्से में पहले खून का क्लॉट बनने की समस्या हुई है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए कि state ET टैबलेट को लेना रिखमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना के state ET टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, अभी इसके बारे में पर्यापध देटा अवेलेबल नहीं हैं, कि कि state ET टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं. लेकिन बहुत ज्यादा जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को के स्टेट एटी टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका के स्टेट एटी टैबलेट से संबंधित कोई